Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर पुलाव। इसके लिए हमें चाहिए एक गिलास चावल, एक बाउल मटर, कुकिंग ऑयल, जीरा, एक दो तेज पत्ते, दो तीन लौंग, चार पाँच काली मिर्च के दाने, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, नमक स्वादानुसार, काली मिर्च और नींबू का रस। सबसे पहले चावल को अच्छे से धोकर 15 से 20 मिनट के लिए भिगो कर रख दें। कुकर में कुकिंग ऑयल डालें। ये मैंने देसी घी का यूज़ किया है। आप जो कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं वह डाल लें। जीरा डालें और खड़े मसाले डालें। एक मिनट इसे भूनने के बाद अब इसमें मटर डाल दें। और दो तीन मिनट तक मटर को पकाएँ। अब इसमें चावल डालें। स्वादानुसार नमक डालें। काली मिर्च पाउडर डालें और अच्छे से मिक्स करें। एक दो मिनट तक चावल को ऐसे ही भून लें लो टू मीडियम फ्लेम पर। अब इसमें पानी डालें। ये मैंने एक गिलास चावल में सवा गिलास पानी डाला है। और नींबू का रस डालें। नींबू का रस डालने से हमारे चावल खिले खिले बनते हैं। कुकर के ढक्कन को बंद कर दें और हाई फ्लेम पर एक सीटी लगाएँ। एक सीटी के बाद गैस को बंद कर दें। ये देखिए चावल हमारे रेडी हैं। ये देखिए हमारा कितना खिला खिला मटर पुलाव बना है।
अब हम इसे सर्व करेंगे। मटर पुलाव आप भी बनाइए, खाइए और हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के बीच शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी दबाएँ। इससे हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Good bye. आप हमारी ये वीडियोस भी देख सकते हैं।